शीरा आयोध्या में नज़र आ रही है इस वक्त आयोध्या में सभी राम धुन में रमे हुए हैं हर तरफ माहौल ऐसा है जो भी यहां पहुँच रहा है प्रभू शीराम के रस में उनके जुनूर में दूबना चाहता है और मौका ऐसा है यह उस सब ऐसा है क्यूंकि एक लब में तब तब अस्य के बाद यह मौका आया है जब राम लला की प्रान पुतिष्ठा 22 जनवरी को होने जा रही है और उसके लिए आयोध्या पूरे तरीके से तैयाद नज़र आ रहा है जैसे श्री राम चरित मानस के बाल कांड में बाल रूप राम लला के सौंदर्य का वर्णन मिलता है ठीक वैसे ही मेग के समान श्याम शरीर में करोडों काम देवों की शोभा को समेटे राम लला की दिव्य मूर्थी ये श्याम वन मूर्थी भगवान राम के धाम की केंद्र बिंदू बनी हुई है प्राण प्रतिष्ठा से पहले उस प्रभूश्री राम की अचल मूर्थी के दिव्य दर्शन कीजिए राम लला की नई दिव्य मूर्थी का स्वरूप अत्यन्त मनुहारी है ये मूर्थी उस राम लला के बाल रूप की है जिनके बारे में दावा मिलता है अब सौंप दिया इस जीवन को श्री राम तुम्हारे चरणों में कि आज से साथ हजार साल पहले भगवान राम ने एक इनसान के वेश में लीला करने के लिए धर्ती पर अवतार लिया था मूर्ती के चारों तरफ श्याम शैल का घेरा है उस पर सारे शुब निशान उकेरे गए हैं सूर्य वन्शी श्री राम की मूर्ती के मस्तक के उपर भगवान भाशकर सूर्य है ध्यान से देखने पर मूर्थी में शेशनाग के दर्शन मिलते हैं क्योंकि भगवान राम विश्नु के ही अवतार थे और क्षीर सागर में शेशनाग भगवान विश्नु को शय्या के रूप में आराम देते हैं दाई तरफ ओम अंकित है, बाई तरफ गदा है, स्वास्तिक है, नीचे दोनों तरफ हाथ जोड़े हुए बजरंग बली है, वहीं बीच में दोनों तरफ भगवान विश्णू के दसो अवतार के दिव्यर रूप के दर्शन होते हैं, गरुन पुराण में दशावतार का वर् पुरा, नर्सिं, वामन, परशुरा, राम, क्रिश्न, बुद्ध और कल की आउतार। पैर से लेकर सिर्थ तक ये मूर्थी अप्रतिम है, इस मूर्थी में राम लला की दर्शन तो मिलते ही हैं, इसमें श्री राम की सूरेवन्शी संसकार की जलक मिलती है, इसमें सत्यूग की मर्यादा देखती है, बुराई पर अच्छाई की विजय का वर्नन मिलता है, तो अवनी को असुरों से मुक्त गराने का संकल्प का साक्षाकार मिलता है। प्रेश्ट सप्तपूरियों में शामिल आदी नगरी आयोध्या के विना सनातन सभेता का हर अध्याय अधूरा है। इसी आयोध्या में नया इतिहास अध्याय लिखा जा रहा है। राम लला की ये दिव्य मूर्ती गर्व ग्रे में स्थापित हो गई है। उस मंदिर के गर्व ग्रे में जो राम की जन भूनी पर भव्य आकार ले चुका है। किसी भी मंदिर में मूर्ती पूजन प्रारंब होने से पहले उसमें प्राण प्रतिष्ठा का विधान है। इस विधान के पीछे सिर्फ परंपर नहीं, अध्यात्म के साथ विज्ञान का तत्व दर्शन समाया हुआ है। जवान के जब कृपा होती है तो उनके कार्येका जब आता है तो ऐसे मुर्द मिनते हैं, सदाने मिनते हैं। जब ग्रहों में से पाँच ग्रह जब अच्छे हो जाते हैं तो अधिकाम्श शुभ हो गये, इसी माननेता है। अब यहां पर च्छोग्रह मिल रहे हैं। अर्थाद दो तिहाई सब शुभ ही कार्यों होने का है। तद अंसर मोगत दिया है। प्रान पतिट्टा में जतने भी हमारे यहां देवदा हैं, नोग्रह हैं। और जदनी राशिया हैं, सभी को सांती करने के लिए पूया अचना होता है। यह जो कार्यक्रम संपूर्ण होने वाला कोई एक ही अस्थान पर नहीं होने वाला है। उसके लिए सामानेत तीन अस्थान कोई दूर ही नहीं। बिल्कुष समीप में ही। सबसे प्रथम गर्भग्र। दूसरा जो है यग्यमंडप। तीसरा जो है यग्यमंडप का प्रांगण। तो क्रम वहां से प्रारम होगा कि बाहर प्रैस्थित, उसके बाद पंचांगादी पूज, वरणादी होने के पस्चात मंडप प्रवी है। प्राण प्रतिश्था के साथ सनातन संस्कृती की मानेता जुड़ी होई है। 19 जन्वरी 2014 आरणिय मन्थन से अगने स्थापन, 20 जन्वरी 2014 गर्ब ग्रे की वास्तुशांती, वास्तुवेदी के स्थापना, 21 जन्वरी 2016 रामलला को 125 कलशों से दिव्यसनान, महभिशे खेबाग अधिवास, 22 जन्वरी 2014 उम्रेक शेरा नक्षत्र में प्रांण प्रतिश् 22 जनवरी 2024 को प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी के हाथों होगे जिसकी तैयारियां पूरी हो गई है राम लला की प्राण प्रतिष्ठा का शुक मुहूर्थ जोतिश के प्रकांड विद्वान पंडित गणेश्वर शास्त्री द्रमण ने निकाला है यही वो शास्त्री हैं जिन्होंने राम मंदर का भूमी पूजन और वाराण सी के काशी विश्वनात कोरिडूर के उद्गाटन का मुहूर्थ निकाला था 22 जनवरी 2024 को पौश शुकल द्वादिशी है सो मुवार है मर्गशीर शनक्षत्र है उच्चराशी का चंद्र है अभीजित का समय है मध्यान में आता है अभीजित के समय महा विश्णू आकाश मंडल में रहकर सुदर्शन चक्र के द्वारा सारे दोशों को निवारण करते प्राण प्रतिश्था एक जीवन्त प्रक्रिया है देव प्रतिमा की प्राण प्रतिश्था उस मूर्थी को जागरत करने की पौने प्रक्रिया है इस से मूर्थी में प्राण नहीं आते बलकि वो मूर्थी जागरत अवस्था में आ जाती है प्राण प्रतिश्था के मुहूर्थ में विचार किये जाने वाले कुल 16 वर्गों में 10 वर्ग भी अत्यंत शुब है। मेश लगन के गुरू की विशिष्टा ये है कि दोश उत्पन करने वाले 5 बाण यानि रोग बाण, मृत्यो बाण, चोर बाण, राज बाण और अगनी बाण में से कोई भी बाण संजीनी मुहूर्थ में नहीं रहेगा। मुहूर्थ के दोरान 9 ग्रहों में से 6 ग्रह मित्र के रूप में अपने घरों में रहेगे। मुहूर्थ में गुरू मित्र ग्रही होकर नवांश में उचका रहेगा। आन्यक ग्राहों के राहू केतु के चारों तरफ ना होकर सिर्फ दो तरफ होने से काल सर्प दोश के स्थिते भी नहीं रहेगी सूरे के मखर राशी में होने से पोश मास का दोश भी नहीं रहेगा सोरे के अभिजीत में होने से म्रिगा शिर्ष नक्षत्र भी शुब भलदाई होगा अभिजीत में होगी और भागयोदे उन्नती होगी जब भगवान की होगी तो देश की भी होगी सिनातन शास्त्र के मुताबिक पूजा दिवशक्ति की होती है जो सुरिष्टी के रचायता है किसी प्रतिमा की पूजा करना तो आराधना करने का एक तरीका होता है ऐसे में प्राण प्रतिष्ठा एक अनुष्थान होता है कैसे हम अपने भगवान को आभान करते हैं कि वो आएं इस मूर्ती में विराजें इसी तरीके से 22 जनवरी को प्रदान मंत्री नरेंडर मोदी द्वारा उस अभीजीट मूरत में प्राण प्रतिष्था हमारे रामलला की करने वाले हैं प्राण प्रतिष्था के अनुस्ठान के तहट ही शुक्रवार को अरणी मंथन से अगनी प्रगत की गए अरणी मन्थन से उधपन हुई अगनी की कुंडों में स्थापना की गई प्राण प्रतिष्ठा के अनुष्ठान के लिए शास्त्रिय परंपरा के अनुसार दो मंडप और नौ हवन कुंड तयार हुए है सभी नौ कुंडों में एक साथ अनुष्ठान चल रहा है अरणी मन्थन से अगनी के प्रकटी करण का विधान कितना खास है प्राण प्रतिष्ठा के अनुष्ठान में आचार्य के तौर पर शामिल लखनौ विश्व वित्याले के सहायक प्रोफेसर डॉक्टर श्यामलेश कुमार तिवारी से जान लीजिए अश्ठ लाकर और उससे अरणी मन्था नामक दो यंत्र निर्मान किये जाते हैं और उन यंत्र में इसके मंत्रों के द्वारा आवाहन करके घर्षन के द्वारा जो अगनी निकलती है उस अगनी का स्थापन जो है उस कुंड में करके वहाँ पर जो आवाहित जितने देवी देवता वेदियों पर है उनका हवन क्रिया वहाँ पर प्रारंब होगी प्राण प्रतिष्ठा के अनुष्ठान के अधिवास का बहुत ही एहम विधान है राम मंदिर में भी 18 जन्वरी से 21 जन्वरी तक अधिवास का अनुष्ठान चलता रहेगा गर्धान मंत्री नरेंद्र मूदी 22 जन्वरी को याजमान की तोर पर प्राण प्रतिष्ठा के अनुष्ठान में शामिल होगे इसी श्याम वण विग्रा की आख की पट्टी खोल कर उन्हें आइना दिखाएंगे इसके बाद प्यम मुदी भगवान श्री राम को सूने के सिक्के से काजल लगाएंगे आखिर में प्यम मुदी राम लला की महा आर्थी करेंगे पहली महा आर्थी के बाद प्राण प्रतिष्ठा का नुष्ठा संपन्न हो जाएगा आपके और हमारे राम लाला के दर्शुन कर पाएँ भाव्य आयोध्या में दिव्यर राम लाला आर रहे हैं राम लाला हो गई है भव्य तयारी चा गए हैं राम लाला देख लो देश की तयारी कश्मीर से कन्या कोमारी था राम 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 किरूए श्यावर राम राम चंद्र खेंmeye है प्धाब की फ्रील tv मुझे आयोध्यार आए वे अभी कुछ ही दिन हुए हैं लेकिन इतने ही दुनों में मुझे एहसास हो गया है कि मैं अपने करियर का या कहें जिंदगी का सबसे वड़ा उत्सव कवर कर रहा हूँ राम लेला की प्राण प्रतिष्ठा से पहले ही देशी नहीं पूरी दुनिया में राम नाम की गूजो रही है मैं हैरान हूँ और मैं बहुत हुश्वी हूँ कि अब आयोध्या में राम राज के दर्शन होने लगे हैं पूरा देश राम मैं हो चुका है अयोध्या पूरी तरह से सच चुकी है राम मंदिर का कोना कोना फूलों से सजाया जा रहा है जरब राम मंदिर के गुम्बत को देखिए जिसे धाइलेंड से लाए गए फूलों से सजाया गया है तो हम आपको न्यूजेटीन इंडिया पर सबसे पहले तस्वीर दिखाने जा रहे हैं जब गुंबद उपर सजा है कितना खुबसूरत लग रहा है ज़रा देखिए आप आप परकोटा देख रहे हैं और यह देखिए किस तरीके से थाइलेंड से सदलाए हुए सिंग द्वार पर फूल सजाए जा रहे हैं उपर का जो गुंबद है वो भी पूरी तरीके से रंग दिया गया है और देखिए वी वी आईपी के लिए यह आप नीचे टेंट लगा द दिया गया है कि देश भर पर अधिया गया है कि देश भर अधिया में राम मंदिर का शुभारम न्यूज 18 इंडिया पर शताप्धी की सबसे बड़ी कवरेज, सबसे अखंड कवरेज सीधे राम मंदर आयोध्या से लाइव चले कास्ट देश के सबसे बड़े न्यूज नेटवर्क के साथ 108 घंटे का सीधा परसार। हमारे साथ वो होंगे जिन्ने देश सुनना चाहता है। कर दो झाल